हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू यॉर फेवरिक चैनल राइट टू इंजोई आज हम आपको बताएंगे टॉप सेविन बेस्ट माइलेज कार्स अंडर 12 ब्लैक रुपीज इंडियन आटो मोईल इंडरस्टी में मोस्टली कमपनिया अपनी कारों में माइलेज को ध्यान में रखकर डिजाइनिंग करवाती हैं क्योंकि इंडिया में कस्टूमर मोस्टली माइलेज कार्स को पहली प्रिफरेंस देना चाते हैं अपनी कार को पॉकेट फ्रेंडली बनान Top 7 Best Mileage Cars की लिस्ट में 7th नमबर पे आती है Mahindra की TUV300 अपने launch के बाद ये कार इंडियन मार्केट में large amount में sale होई और ये competition देती है अपने segment की दूसरी कार Vitara Breza को Because ये दोनों ही कार सेम फीचर शेयर करती है Mahindra TUV300 का डीजल इंजन आपको देता है 18.49 kmpl का माइलेज कार मिलेगी आपको डेली में 8.52 लेक्स से 10.52 लेक्स की प्राइज रेंज में 6 पोजिशन पर आती है निसान की केक जिसमें मिलेगा आपको 1.3 लीटर टर्बो डीजल इंजन जो प्रड्यूस करता है 156 PS की पावर और 254 नैनोमीटर का मैक्सिमम टॉर्क इस कार में लगा है मोस्ट पावरफुल इंजन जो हमें देता है 20.14 kmpl का माइलेज ये कार कॉंपटिशन देती है किया की सेल्टॉस और हुन्डाई की क्रेटा को निसान की प्राइज रेंज की बात करें तो ये कार आपको मिलेगी 10,95,000 से 11,9,000 की प्राइज रेंज की स्लोट में फिफ्ट पोजिशन पर आती है किया की सेल्टॉस 2020 की दा मोस्ट फेमस कार किया की सेल्टॉस का डिजाइन बहुत ही बोल्ड एंड अट्रेक्टिव है सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो इस कार में मिलता है आपको पार्किक सेंसर, ABS, VMS, 6 airbag और बहुत सारे एडवांस फीचर्स इस कार में मिलता है आपको 1.4 लीटर 3 स्लिंडर डीजल इंजन जो जनरेट करता है 140 बह की पावर और 242 नैनोमीटर का टॉर्क इसका VGT डीजल इंजन देता है आपको 20 KMPL का माइलेज किया की सेल्टाउस की डेली एक्शोरूम प्राइज स्टार्ट होती है 9.89 लेक्स से 11.54 लेक्स तक फोर्थ पोजिशन पर आती है सभी की फेवरेट हुणडाई क्रेटा दे मोस्ट ब्यूटिफूल एन स्पेशियस कार जिसने अल्मोस्ट सभी सेगमेंट में अपनी पोजिशन को हमेशा बना के रखा अपने लॉंच के बाद से हिउंडाई क्रेटा टोटल 22 वेरियंट में आती है इस कार में मिलते हैं आपको 10 कलर आप्शन डेली एक्शोरूम प्राइज स्टार्ट होती है 9.99 लेक्स से जो की वेरी करती है 15.72 लेक्स तक इस कार में मिलता है आपको 1.5 लीटर फोस लेंडर इंजन जो जनरेट करता है 123 बीएज की पावर और 151 नैनो मीटर का टॉर्क ये कार आती है लगभग 1500 सीसी के इंजन के साथ जिसमें डीजल वेरियंट आपको देता है 21 केमपील का माइलेज चलिए आप बात करते हैं टॉप 3 बेस माइलेज कार्स की जिसमें 3 पोजिशन पर आती है फोट की इको स्पोर्ट्स इस कार की अपीरियंस बहुत ही अट्रेक्टिव है कंपरी ने इस कार को इंडियन रोट्स को ध्यान में रखकर डिजाइन किया है इसके अलाबा इस कार मे मिलता है आपको 22 kmpl का माइलेज इस गाड़ी के डेली एक्षोरोम प्राइज स्टार्ट होती है 8.4 लैक्स से 11.66 लैक्स तक यह फॉट कंपनी की इंडिया में वन आफ दो मोस्स सेलिंग कार है अपने लो मेंटिनेंस कॉस के बिसिस पर बात करते हैं सेकेंड बेस माइलेज क कार की तो इसकी पोजिशन ग्रैप की है दब मोस्ट पॉपलर कार ऑफ 2019 हुनडाई वेन्यू यह कार पैट्रोल और डीजल दोनों ही वेरियंट में अविलेविल है लेकिन आज हम बात करेंगे इसके 1.44 स्लेंडर डीजल इंजन की जो जनरेट करता है 90 बहप की पावर और 220 नैनो मीटर का टॉर्क यह कार आती है 1493 CC के इंजन के साथ जो आपको देता है 23 kmpl का माइलेज इस कार की डेली एक्षोम प्राइज है 8.10 लेक से 11.15 लेक तक इस कार में मिलता है आपको ओन डिमांड इंटीरेट डिजाइन एंड प्लैंटी ओफ कलर ऑप्शन फर्स्ट भी है कमपनी ने इस कार को इंडियन सोसाइटी की पॉपुलेशन को ध्यान में रखकर बनाया है इस कार में मिलता है आपको 1.5 लीटर 4 स्लेंडर डिजल इंजन जो जनरेट करता है 94 बीच पी की पावर और 225 नैनो मीटर का टॉर्क इस कार में मिलेगा आपको एक्स्टर ल मैलेज कार बनाता है इसकी डेली एक्स्टरूम प्राइज स्टार्ट होती है 9,85,000 से 10,95,000 यह थी टॉप 7 बेस्ट मैलेज कार इंडेजल वेलियंट अंडर 12 लैग रुपीज आपको कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और हमारे चैनल राइट इंफर्मेशन मिलते हैं नेक्स वीडियो में